बातों की बात हो या शहर Srinagar के अरकाफ व अकनाफ की बात हो, हर सड़क पर एक कमर्शियल गाड़ी, वो चाहे गुड्स गाड़ी हो या पैसेंजर गाड़ी हो, उस गाड़ी पर आपको ये स्टिकर चिपके दिखेंगे और इस स्टिकर पे लिखा है save the girl child, obey traffic rule Kashmir. एक NGO जो सामने नहीं आ रही, जिसका नाम पता नहीं और जिसके पीछे एक बहुत बड़ा आशीर्वाद है, दो लाख से जायद गाड़ियों पर चार चार स्टिकर्स चिपकाने के बाद अब 16 करोड़ का ये बहुत बड़ा स्कैंडल जो है मंजर आम पर आ चुका है। और मैं आपको वाज़ेह तौर बता देना चाहता हूं, डेढ़ महीने के अरसे में मैंने एक रिसर्च किया, गांव-गांव, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट घूमकर मैंने इस चीज़ की पता करी कि इस स्टिकर को क्या मॉर्थ ने उजरा किया है, क्या ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने उजरा किया है या ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने उजरा किया है, लेकिन कोई भी इसके पीछे अपने आप को ओ नहीं कर रहा। तो जाहिर सी बात है ये स्कैंडल जो कश्मीर में उरूज पर पहुंचने के बाद सिर्फ और सिर्फ एक गोरख धंधे की शक्ल में हम सबके सामने है। और आज हम मजबूर हो चुके हैं, जबकि हमें ड्राइवर्स का और ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से मुंसलिक एक भी शख्स का इसमें इन्वॉल्व होने से आ, पता चला कि कोई भी ऐसा शख्स या ऐसी अथॉरिटी या ऐसा अफसर नहीं है जिसने इस चीज़ की इजाज़त दी है। लेकिन क्या वजह है कि हमारे आंखों के सामने ये सब जब चल रहा है और सिस्टम में बैठे लॉ स्क्रूनाइजिंग एजेंसीज खामोश तमाशाही है और इस 16 करोड़ के गबन का, इस स्कैम का, इस स्कैंडल का आखिरकार जवाब कौन देगा? जवाब कौन देगा? किस अथॉरिटी ने इस स्टिकर को अप्रूव किया था? किसने इजाजत दी थी कि इस स्टिकर को चिपकाने से आप अवेयरनेस करोगे, एजुकेट करोगे? और क्या ये ऐसा मटेरियल कभी भी किसी भी NGO के द्वारा या किसी भी मिनिस्ट्री के द्वारा या किसी भी अथॉरिटी के द्वारा लोगों को इन्फॉर्म करने के लिए पैसा होना जरूरी है? क्या ये खरीद कर इस चीज का इस्तेमाल करना जरूरी है? तो गोरख धंधे में साफ नजर आ रहा है ऐसे लोग जिसके आशीर्वाद तले ये सबसे बड़ा स्कैंडल Jammu Kashmir के कश्मीर सूबे में ठीक ठाक से इस पर काम कर रहे बहुत सारे लोग नंगा हो चुके हैं। और मैं अथॉरिटी से बिलखुसूस anti corruption bureau, crime branch और एलजी सरकार की बनाई हुई खुसूसी टीमों से गुजारिश करना चाहूंगा, जनाब अपनी टीम्स को गियर अप करके इस स्कैंडल को।